दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshanforcivilservices, मैं anuragchaudhary। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध का महत्वपूर्ण टॉपिक निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण। इसके अंतर्गत हम देखेंगे निशस्त्रीकरण का अर्थ, परिभाषा तथा निशस्त्रीकरण के प्रमुख प्रकार, निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण में क्या अंतर है। इसके अलावा हम देखेंगे निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों है। यह वीडियो राजनीति विज्ञान के स्नातक व परास्नातक कक्षाओं तथा सिविल सेवा व पीसीएस मुख्य परीक्षा के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। दोस्तों आप इसका pdf भी प्राप्त कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से pdf डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण यानी कि disarmament एंड armcontrol. इसका अर्थ, परिभाषा, प्रकार, निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण में प्रमुख अंतर। दोस्तों विश्व में होने वाले विनाशकारी युद्धों के पीछे शस्त्रीकरण और शस्त्रों की होड़ प्रमुख कारण रहे हैं। प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध इसके प्रत्यक्ष प्रमाण हैं। निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के प्रमुख माध्यम माने जाते हैं। 1985 का नोबेल पुरस्कार उन भौतिक वैज्ञानिकों को दिया गया था जो शस्त्रों के विरुद्ध, विशेषकर परमाणु शस्त्रों के विरुद्ध मानव चेतना जगाने का प्रयास कर रहे थे। चूँकि शस्त्र ही युद्ध के साधन होते हैं, अतः इनको समाप्त करके युद्ध की संभावनाओं को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। 20 वर्षों के अंतराल में दो विश्व युद्धों से उत्पन्न हानि के कारण भविष्य में युद्धों की विभीषिका से बचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा की प्राप्ति करना मानवता का प्रमुख उद्देश्य बन गया तथा इसके लिए निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण महत्वपूर्ण साधन समझे गए। अब आइए देखते हैं दोस्तों निशस्त्रीकरण यानी कि disarmament का अर्थ, meaning of disarmament. निशस्त्रीकरण का सामान्य अर्थ है शारीरिक हिंसा प्रयोग के समस्त भौतिक तथा मानवीय साधनों का उन्मूलन। निशस्त्रीकरण का सामान्य अर्थ है शारीरिक हिंसा प्रयोग के समस्त भौतिक तथा मानवीय साधनों का उन्मूलन। इस प्रकार निशस्त्रीकरण का अर्थ हुआ कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में युद्ध रोकने के साधन के रूप में शस्त्रों की कटौती या उनका पूरी तरह से परित्याग करना। मार्गेंथाऊ एक विचारक हैं। मार्गेंथाऊ निशस्त्रीकरण की परिभाषा देते हुए कहते हैं कि शस्त्र दौड़ को समाप्त करने के उद्देश्य से विशेष या सभी प्रकार के शस्त्रों की समाप्ति या कटौती निशस्त्रीकरण कहलाता है। शस्त्र दौड़ को समाप्त करने के उद्देश्य से विशेष प्रकार के या सभी प्रकार के शस्त्रों की समाप्ति या कटौती निशस्त्रीकरण कहलाता है। इसके अलावा एक प्रसिद्ध विचारक हैं वी वी डाइक। वी वी डाइक का मानना है कि सैन्य शक्ति से संबंधित किसी भी नियंत्रण या प्रतिबंध लगाने को निशस्त्रीकरण कहा जाता है। सैन्य शक्ति से संबंधित किसी भी नियंत्रण या प्रतिबंध को निशस्त्रीकरण कहा जाता है। निशस्त्रीकरण का अभिप्राय दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में युद्ध रोकने या टालन के, टालने के साधन के रूप में शस्त्रों में कटौती करना या उनका पूरी तरह से त्याग करना होता है। निशस्त्रीकरण का सामान्य अभिप्राय अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में युद्ध रोकने या टालने के साधन के रूप में शस्त्रों में कटौती या उनका पूरी तरह से त्याग करना होता है। ये जो धारणा है वो इस बात पे आधारित है कि यदि आप अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा चाहते हैं तो युद्ध के उपकरणों का त्याग कर दें। यदि आप अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा चाहते हैं तो युद्ध के उपकरणों का त्याग कर दें। यह धारणा ठीक इस नियम के विपरीत है कि यदि आप शांति चाहते हैं तो युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। इसका मतलब ये है कि कुछ विचारकों की मान्यता है कि यदि राष्ट्रों के पास शस्त्र होते हैं तभी युद्ध की संभावना होती है, इसलिए यदि राष्ट्र शस्त्रों में कटौती कर देंगे या उनकी समाप्ति कर देंगे तो काफ़ी हद तक हम युद्ध को टाल सकते हैं और विश्व में शांति तथा व्यवस्था की स्थापना कर सकते हैं। दोस्तों, निशस्त्रीकरण के अर्थ परिभाषा के जानने के बाद आइए जान लेते हैं निशस्त्रीकरण के प्रकार, काइंड्स ऑफ निशस्त्रीकरण या Disarmament. तो निशस्त्रीकरण के कौन-कौन से प्रकार हैं? इसमें मुख्य रूप से सामान्य निशस्त्रीकरण, स्थानीय निशस्त्रीकरण, मात्रात्मक निशस्त्रीकरण, गुणात्मक निशस्त्रीकरण, परंपरागत निशस्त्रीकरण है। इसके अलावा आणविक या न्यूक्लियर निशस्त्रीकरण, उसके बाद एक आता है संपूर्ण निशस्त्रीकरण यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव Disarmament. अब आइए जान लेते हैं इन जो ये टर्मिनोलॉजी है निशस्त्रीकरण के, इनके बारे में। पहला है दोस्तों सामान्य निशस्त्रीकरण या जनरल Disarmament. सामान्य निशस्त्रीकरण या जनरल Disarmament ऐसा निशस्त्रीकरण जिसमें सभी राष्ट्र भाग लें परंतु इसमें सभी अस्त्रों पर पूर्ण प्रतिबंध नहीं लगता है। दोस्तों सामान्य निशस्त्रीकरण या जनरल Disarmament का मतलब होता है कि निशस्त्रीकरण की ऐसी प्रक्रिया जिसमें सभी राष्ट्र भाग लेते हों। दूसरा है स्थानीय या क्षेत्रीय निशस्त्रीकरण, लोकल Disarmament. ऐसा निशस्त्रीकरण जिसमें राष्ट्रों की सीमित संख्या भाग लेता हो, जैसे कुछ राष्ट्र, दो या तीन राष्ट्र मिलकर निशस्त्रीकरण की धारणा को अपना लें या उस पर कोई संधि कर लें तो उसे स्थानीय या क्षेत्रीय निशस्त्रीकरण कहते हैं।
तीसरा प्रकार है निशस्त्रीकरण का मात्रात्मक निशस्त्रीकरण। तो मात्रात्मक निशस्त्रीकरण क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। मात्रात्मक या क्वांटिटेटिव Disarmament. मात्रात्मक निशस्त्रीकरण में होता यह है कि बहुत सारे या सभी प्रकार के शस्त्रों अस्त्रों पे नियंत्रण, बहुत सारे या सभी प्रकार के शस्त्रों की समाप्ति या नियंत्रण को मात्रात्मक निशस्त्रीकरण कहा जाता है। चौथा है प्रकार निशस्त्रीकरण का गुणात्मक निशस्त्रीकरण यानी कि क्वालिटेटिव Disarmament. गुणात्मक निशस्त्रीकरण के अंतर्गत कुछ विशेष प्रकार के अस्त्रों की कटौती या उनका उन्मूलन शामिल होता है। इसको जैसे हम मान लें कि कुछ रासायनिक हथियार हैं उनकी समाप्ति कर दी जाए, या कुछ इस प्रकार के न्यूट्रॉन बम या इस तरह के हथियार हैं जो विशेष तौर पे बनाए गए हैं और बहुत ही विध्वंसात्मक हैं, तो गुणात्मक निशस्त्रीकरण के अंदर या गुणात्मक निशस्त्रीकरण में कुछ विशेष प्रकार के अस्त्रों की कटौती या उनका उन्मूलन शामिल होता है। निशस्त्रीकरण का पांचवा प्रमुख प्रकार है परंपरागत निशस्त्रीकरण या ट्रेडिशनल Disarmament. परंपरागत प्रकार के शस्त्रों की कटौती या उन्मूलन को परंपरागत निशस्त्रीकरण कहा जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों अगला प्रकार आणविक निशस्त्रीकरण क्या है, न्यूक्लियर Disarmament. ये निशस्त्रीकरण का छठा प्रमुख प्रकार है। इसमें परमाणु या नाभिकीय अस्त्रों का बहिष्कार या कटौती या उन्मूलन उनका शामिल होता है। आणविक निशस्त्रीकरण या न्यूक्लियर Disarmament नाम से स्पष्ट है कि इसमें विभिन्न प्रकार के परमाणु बम और नाभिकीय अस्त्रों का बहिष्कार किया जाता है और कटौती की जाती है। जो सोवियत संघ था और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच स्टार्ट वन स्टार्ट टू संधियां जो हुई थीं और उसके बाद साल्ट वन और साल्ट टू संधियां, ये आणविक निशस्त्रीकरण के अंतर्गत आती हैं। अपना जो एनपीटी है, परमाणु अप्रसार संधि और सीटीबीटी जैसी संधियां भी आणविक निशस्त्रीकरण के अंतर्गत शामिल हैं। इसके अलावा जो सातवां प्रमुख प्रकार है निशस्त्रीकरण का, ये पूर्ण निशस्त्रीकरण, कंप्लीट Disarmament या कंप्रिहेंसिव Disarmament होता है। पूर्ण निशस्त्रीकरण एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें विश्व के सभी राष्ट्र इस बात के लिए सहमत हो जाएं कि सभी प्रकार के अस्त्र शस्त्र नष्ट कर दिए जाएंगे तथा उनके प्रयोग पे पूर्ण रूप से रोक लगा दी जाएगी। यानी कि पूर्ण निशस्त्रीकरण एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें संपूर्ण विश्व से अस्त्र शस्त्रों को पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाएगा। शस्त्र नियंत्रण। दोस्तों हमने निशस्त्रीकरण के बारे में जान लिया, निशस्त्रीकरण क्या है, निशस्त्रीकरण का अर्थ हमने समझ लिया और उसकी विभिन्न विद्वानों द्वारा क्या परिभाषाएं दी गई हैं ये हमने देख लिया। इसके अलावा हमने देखा कि निशस्त्रीकरण के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से हैं। अब आइए देख लेते हैं शस्त्र नियंत्रण, Arm control. शस्त्र नियंत्रण किसे कहते हैं?
तो दोस्तों, शस्त्र नियंत्रण एक व्यापक अवधारणा है। अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा की स्थापना के लिए शस्त्र नियंत्रण एक महत्वपूर्ण साधन है। शस्त्र नियंत्रण एक भविष्योन्मुखी योजना है जिसके द्वारा शस्त्र दौड़ यानी कि आर्म रेस को समाप्त करने का प्रयास किया जाता है। जहाँ पे निशस्त्रीकरण का अर्थ विद्यमान शस्त्र भंडार को कम करना तथा उसमें कटौती करने से है, वहीं शस्त्र नियंत्रण की अवधारणा में शस्त्रों के विस्तार तथा उनके अनुचित प्रयोग को रोकने के लिए भविष्य में शस्त्रों का उत्पादन को नियंत्रित करने का विचार शामिल है। तो दोस्तों, आप दोनों अवधारणाओं को पूरी तरह से एकदम स्पष्ट तौर पे क्लियर कट समझिए कि निशस्त्रीकरण का जो अर्थ होता है या निशस्त्रीकरण का मतलब ये है कि जो विश्व में विद्यमान शस्त्र भंडार हैं, यानी कि राष्ट्रों के पास जो शस्त्र भंडार हैं, उसमें उसकी समाप्ति करना, उसमें कटौती करना निशस्त्रीकरण है। लेकिन जो शस्त्र नियंत्रण होता है, ये शस्त्रों के विस्तार, उनके अनुचित प्रयोग को रोकने के लिए भविष्य में शस्त्रों के उत्पादन को नियंत्रित करने का विचार शस्त्र नियंत्रण के अंतर्गत आता है। तो एक प्रकार से देखा जाए मोटे तौर पे तो जो निशस्त्रीकरण है वो वास्तविक या यथार्थवादी धारणा है, जबकि हमारा शस्त्र नियंत्रण जो है एक आदर्शवादी धारणा है। इसमें भविष्य में होने वाले आर्म रेस यानी कि शस्त्र दौड़ को, शस्त्रों की होड़ को कम करने का विचार शामिल होता है। जो शस्त्र नियंत्रण होता है ये विभिन्न प्रकार की वार्ताओं, विभिन्न प्रकार की नीतियों तथा समझौतों के द्वारा शांति स्थापित करने की बात जो होती है वो शस्त्र नियंत्रण की अवधारणा का मूल सिद्धांत है। निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण दोनों ही विश्व शांति और सुरक्षा के पक्षधर हैं। जैसा कि हम अब आगे देखेंगे कि निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण में अंतर क्या है, तो कुछ समानताएं हैं निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण में। निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण दोनों ही विश्व शांति तथा सुरक्षा के पक्षधर हैं। इसके अलावा दोनों ही युद्ध रोकने और व्यापक जनधन जनधन की हानि को रोकने के संभव और प्रभावशाली साधन हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण में अंतर। हमने निशस्त्रीकरण के बारे में पढ़ लिया है, शस्त्र नियंत्रण के बारे में भी पढ़ लिया है, तो उसके आधार पे अब हम देखेंगे निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण में प्रमुख अंतर कौन-कौन से हैं। तो एक होता है, एक प्रक्रिया है अंतर लिखने की ये कि आप निशस्त्रीकरण के बारे में बता दें और दूसरे पैराग्राफ में या दूसरे पेज में शस्त्र नियंत्रण के बारे में बता दें, लेकिन एक निष्कर्ष में, अंतिम में आप निष्कर्ष में एक पैराग्राफ में आप उन दोनों के सामान्य अंतरों के बारे में लिख दें तो वो आपका उत्तर सटीक हो जाएगा। तो इस प्रकार निशस्त्रीकरण के बारे में हमने जान लिया, शस्त्र नियंत्रण के बारे में भी जान लिया। अब उसके आधार पर देखते हैं निशस्त्रीकरण और शस्त्र नियंत्रण में प्रमुख अंतर कौन-कौन से हैं। तो पहला अंतर है निशस्त्रीकरण ठोस कार्रवाई पर बल देता है।
तथा मौजूदा हथियारों को सीमित करने, नियंत्रित करने और नष्ट करने पर बल देता है, जबकि शस्त्र नियंत्रण जो है ये भविष्य में शस्त्रों के उत्पादन पर रोक लगाए जाने की बात करता है। तो निशस्त्रीकरण ठोस कार्रवाई यानी यथार्थवादी धारणा है और ये मौजूदा हथियारों को सीमित करने, नियंत्रित करने और उसको नष्ट करने पर बल देता है, जबकि शस्त्र नियंत्रण भविष्य में शस्त्रों के उत्पादन पर रोक लगाने की बात करता है। एक प्रकार से देखा जाए तो शस्त्र नियंत्रण व्यापक धारणा है, जबकि निशस्त्रीकरण सीमित प्रभाव वाला है। शस्त्र नियंत्रण व्यापक अवधारणा है और निशस्त्रीकरण सीमित प्रभाव वाला है। तीसरा प्रमुख अंतर यह है कि निशस्त्रीकरण एक नकारात्मक अवधारणा है, क्योंकि इसमें शस्त्रों की समाप्ति या कटौती करने का विचार शामिल है, जबकि जो शस्त्र नियंत्रण है एक सकारात्मक धारणा है, जिसमें होता यह है कि हम आगे किसी भी प्रकार के शांति व्यवस्था से समझौता नहीं करेंगे और शस्त्रों का कोई उत्पादन नहीं होगा। तो निशस्त्रीकरण, जैसा कि हमने पहले बात किया कि निशस्त्रीकरण एक वास्तविक और यथार्थ अवधारणा है, जिसमें जो वर्तमान में हमारे पास शस्त्र होते हैं उनकी कटौती करने या समाप्ति करने का विचार शामिल है, जबकि शस्त्र नियंत्रण या Arm Control के अंतर्गत जो हमारे भविष्य में हथियार बनेंगे या शस्त्र बनेंगे उनको रोकने का विचार शामिल है। यानी कि जो शस्त्र नियंत्रण है वो भविष्य के रचनात्मक और शोध कार्य, जो शस्त्र निर्माण और अस्त्रों के निर्माण के शोध कार्य हैं उन पर भी रोक लगाने की बात करता है। तो इस दृष्टि से शस्त्र नियंत्रण एक व्यापक अवधारणा है। यद्यपि दोनों का उद्देश्य जो होता है वो विश्व शांति तथा सुरक्षा की स्थापना करना है, क्योंकि युद्ध किसी भी दशा में हितकर नहीं होता है किसी के भी, किसी के लिए भी, चाहे वो जीतने वाला पक्ष हो या हारने वाला पक्ष हो, सभी के लिए युद्ध हानिकारक ही होता है, क्योंकि दोनों ही पक्षों से अपार जनधन की हानि संभावित होती है। निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ती है या निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों है दोस्तों, इसके बारे में आइए जान लेते हैं। दोस्तों, निशस्त्रीकरण विश्व शांति का एक साधन है तथा इसका लक्ष्य राष्ट्रों की लड़ाई तथा युद्ध के साधनों से वंचित करना है। शस्त्रों के रहने से युद्ध की संभावना बनी रहती है, अतः जरूरत इस बात की है कि उन्हें समाप्त कर दिया जाए। शस्त्रों के कारण युद्ध न केवल भौतिक दृष्टि से संभव बनते हैं, बल्कि राजनीतिक दृष्टि से भी इनकी संभाव्यता अधिक बढ़ जाती है। अब आइए देखते हैं निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों है। तो निशस्त्रीकरण की आवश्यकता, पहला पॉइंट ये है कि विश्व शांति तथा सुरक्षा के लिए निशस्त्रीकरण आवश्यक है। दोस्तों, निशस्त्रीकरण की आवश्यकता सर्वाधिक, जो आवश्यकता का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि निशस्त्रीकरण से विश्व शांति और सुरक्षा की स्थापना की जा सकती है, इसलिए विश्व शांति और सुरक्षा की स्थापना के लिए निशस्त्रीकरण आवश्यक है।
दूसरा ये है कि निशस्त्रीकरण की आवश्यकता इसलिए भी पड़ती है क्योंकि शस्त्रीकरण से युद्ध की संभावना बनी रहती है। आधुनिक दर्शन इस संकल्पना पर आधारित है कि व्यक्ति इसलिए लड़ते हैं क्योंकि उनके पास हथियार है। अगला शस्त्रीकरण की आवश्यकता का, निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इसका अगला पॉइंट है शस्त्रीकरण युद्ध तथा तनाव का कारण है। तो शस्त्रीकरण से अंतर्राष्ट्रीय तनाव उत्पन्न होता है क्योंकि राष्ट्रों में शस्त्र निर्माण की होड़ जो होती है वो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को भंग करती है। इसलिए निशस्त्रीकरण आवश्यक है क्योंकि इससे विश्व में युद्ध और तनाव की स्थिति को भी समाप्त किया जा सकता है। अगला पॉइंट है शस्त्र निर्माण में अधिक व्यय से लोक कल्याणकारी कार्यों की उपेक्षा होती है। तो विभिन्न राष्ट्र शस्त्रीकरण पर अधिक व्यय करते हैं जिससे उनके यहाँ लोक कल्याणकारी कार्यों की उपेक्षा होती है। सभी राष्ट्र राष्ट्रों शस्त्रों के निर्माण में असीमित व्यय करते हैं। यदि वही धन विश्व के गरीब देशों के विकास पे खर्च किया जाए तो दुनिया का स्वरूप बदल जाएगा। अगला बिंदु है शस्त्रीकरण और युद्ध नैतिकता तथा मानवता के प्रतिकूल हैं। दोस्तों, शस्त्रीकरण जो है या जो शस्त्रों की होड़ है वो नैतिकता और मानवता के भी अनुकूल नहीं है क्योंकि शस्त्रों से युद्ध होता है और युद्ध किसी भी दृष्टि से, चाहे नैतिक दृष्टि हो या मानवीय दृष्टि हो, किसी भी दृष्टि से उचित नहीं होता है। इसके अलावा जो अगला पॉइंट है निशस्त्रीकरण की आवश्यकता का, वो है पर्यावरण को नुकसान। तो शस्त्रीकरण से मानवीय पर्यावरण को खतरा पहुंचता है। परमाणु परीक्षण, मिसाइलों के प्रेक्षण, प्रक्षेपण और शस्त्रों से उत्पन्न अपशिष्टों से पर्यावरण को काफ़ी हानि पहुंचती है, इसलिए भी निशस्त्रीकरण किया जाना आवश्यक है। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है वो ये है कि शस्त्रीकरण मृत्यु का पैगाम है। दोस्तों, शस्त्रीकरण मृत्यु का पैगाम है क्योंकि इससे मानव जीवन और मृत्यु को कोई गारंटी नहीं रह जाती है। तकनीकी आविष्कारों ने इतने भयानक अस्त्र शस्त्रों का निर्माण कर दिया है कि कुछ ही मिनटों में संपूर्ण विश्व की सभ्यता को नष्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये पॉइंट थे कि निशस्त्रीकरण की आवश्यकता क्यों है, क्योंकि विश्व शांति और सुरक्षा की आ, के लिए निशस्त्रीकरण जरूरी है। शस्त्रीकरण से युद्ध की संभावना बनती है। युद्ध और तनाव शस्त्रों के वजह से ही होते हैं। इसके अलावा शस्त्रीकरण जो है वो मृत्यु का पैगाम है क्योंकि कोई भी वर्तमान दौर में इतने खतरनाक और भयानक हथियार बन गए हैं कि कोई भी देश या कोई भी व्यक्ति सुरक्षित नहीं है। अब आइए दोस्तों, इस वीडियो का जो निष्कर्ष है वो ये है कि संपूर्ण विश्व एक प्रकार की अनिश्चितता के वातावरण में है। राष्ट्र निशस्त्रीकरण की बात तो करते हैं, परंतु राष्ट्रवाद राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देकर शस्त्र निर्माण में संलग्न भी हैं। संपूर्ण विश्व आज एक प्रकार की अनिश्चितता के वातावरण में है। सभी राष्ट्र कहीं न कहीं पर निशस्त्रीकरण की बात करते हैं, लेकिन राष्ट्रवाद, संप्रभुता, आंतरिक और बाह्य संप्रभुता, राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय हितों और अपनी विदेश नीति का हवाला देकर शस्त्र निर्माण में संलग्न हैं। और जब तक सभी राष्ट्र मन से या अंदर से उन तत्पर नहीं होंगे कि विश्व को शस्त्रहीन बनाया जाए या निशस्त्रीकरण की प्रक्रिया पूरे विश्व में या कॉम्प्रिहेंसिव निशस्त्रीकरण की प्रक्रिया नहीं लागू की जाती है, तब तक शस्त्रों की होड़ और शस्त्रों की दौड़ ऐसे ही चलती रहेगी। तो दोस्तों, ये था आज का महत्वपूर्ण वीडियो, निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण, अर्थ, परिभाषा और इसके प्रकार। इसके अलावा हमने देखा कि निशस्त्रीकरण तथा शस्त्र नियंत्रण में प्रमुख अंतर कौन-कौन से हैं। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसका pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।